अज़ हम बात करेंगे एक common day-to-day problem के बारे में जिसको pancreatitis बोला जाता है यह pancreas क्या चीज है और यह क्यों बिगड़ता है इसके symptom क्या है और इसे हम कैसे बज सकते हैं यह आज हम discuss करेंगे मैं Dr. Manish Kaak, consultant gastroenterologist and liver specialist मनीपाल hospital गाजयाबा हमारा जो digestion होता है जो हम खाना खाते हैं उसमें 70-80% जो action होता है वो pancreas का होता है जिसको अगनाशे बोलते है pancreas से कई digestive juices निकलते हैं जो हमारे खाने को कारते हैं, digest करते हैं फिर यह आगे जाके intestines में absorb होता है अब pancreas में problem क्या आती है, pancreas में जो main बिमारी है उसको acute pancreatitis बोलते हैं या chronic pancreatitis बोलते है acute pancreatitis क्यों होता है? इसका सबसे ज़्यादा important common cause होता है alcohol जो विक्ति कई साल तक लगाता है शराब पिये, काफी शराब पिये तो उसके pancreas में damage हो जाता है alcohol जाके pancreas में cell damage करता है जिसके कारण को pancreatitis हो जाता है और कारण होता है किसी का गॉल बेडर में stone अगर आता है पित की थैली में पत्री आती है वो एक डक्त कोता है गॉल बेडर के आगे जो एक नलकी निकलती है उसमें जाके फस जाती है वो pancreas भी blockage देता है और कारण होता है pancreas में tumor आया, cancer type grant हाई या कभी कोई बाइचांस आपने ऐसी दवाई खाई, कोई medicine खाया जिसने pancreas पे attack दे दिया या कई बार किसी का lipids, triglycerides बढ़ जाए लेकिन एक बाद ये भी important है कि 10-15% लोगों में कई बार हमें कारण मिलता भी नहीं कि pancreas क्यों हुआ इसमें कुछ कारण genetic होते हैं मतलब आपके gene में ऐसा कोई cell आया है जो pancreas को बार बार खराब कर रहा है अब यदि pancreas टेटिस होता है तो उसके election क्या होते हैं उसके election होते हैं severe pain abdomen मतलब पेट में बहुत ज़्यादा अचानक से दर्द हुआ और बढ़ता जाता है बढ़ता जाता है और unrelenting pain बोलते हैं इसको ऐसा pain होने पर आपको तुरंथ hospital जाना चाहिए और immediately emergency में किसी doctor से मिलना चाहिए जो आपका basic सा test करेंगे जिसको pancreatic lipase और MLA's blood test बोलते हैं एक normal सा ultrasound होता है जिसमें ये clear होगा कि क्या वाकिया आपको pancreatitis हुआ है और in case pancreatitis हुआ है तो फिर immediately hospitalized होना पड़ता है और further treatment फिर डॉक्टर अपनी इमसाद चलाते हैं अब pancreatitis से बच कैसे सकते हैं बचने के लिए best और जो जो सटीक तरीका है वो ये है कि आपको अल्कोहल नहीं लेना है अब करना एमर है ऐको से रोसिज हुआ है अपको और बीए डैमेग्ज हुआ ऐसे को और भी रिस्क है अगर किसी का लिवर डैमेज है इसको और भी रिस्क है रिसक है कि इसको ये pancreatitis हो सकता है और अगर गॉल बेडर में स्टोन है, छोटा स्टोन है या आपका बार बार पेन हो रहा है गॉल बेडर स्टोन का तो उसको निकलवाना चाहिए गॉल बेडर की सर्जरी करानी चाहिए और कभी-कभी अगर ये गॉल बेडर का stone फसके बाइल डक्ट में आता है तो उसका ERCP करके एक टेस्ट होता है एंडिसकोपी के दोरा एक procedure किया जाता है जिसके जरिये गॉल बेडर के जो बाइल डक्ट का stone है उसको clear किया जाता है और further इसका treatment चलता है कभी-कभी ये acute pancreatitis अगर बार-बार हो जाए तो chronic में चला जाता है, जिसको chronic pancreatitis बोलते हैं, जिसमें pancreas में पत्री बनती है, वो सिकुड जाता है, सूख जाता है, digestive enzymes कम पड़ते हैं, तो मरीज को अलग-अलग symptom आते हैं, chronic pancreatitis के symptom क्या होते हैं, वजन कम होना, खाना digest नहीं ह करा किया जाता है, और उसको चक किया जाता है, और उसमें फिर रिप्लेस्मेंट ठेरपी, कुछ pancreatic enzymes, कुछ टेबलेट्स चला के उसको ठीक किया जा सकता है, So my friends, आज मेरा मेसेज ही है, कि अपने pancreatitis को healthy रखिए, alcohol avoid कीजिए, और कभी भी ऐसा pain हो, जो बिल्कुल भी आपको relief नहीं आ रहा है, तो तुरंथ hospital जाके नजदी की hospital में दिखाएए, और उसका treatment कीजिए, और हम Manjipal Hospital Gaziabad में, यदि आप around है तो आ सकते हैं, इसका पूरा treatment यहाँ पर available है, thank you very much, namaskar.